वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पढ़ाई लिखाई पे। देखिए आज हम बात करने वाले हैं रडार, ठीक है। रडार कैसे वर्क करती है, आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सारे प्लेन जो उड़ते हैं या एयरक्राफ्ट होते हैं, ठीक है, या आपके बॉम्बर होते हैं जिससे ब्लास्ट किए जाते हैं, ठीक है, अटैक्स किए जाते हैं फील्ड में। तो ये रडार जो होती है, रडार उसको कैच कर लेती है। कैसे कैच करती है, उसको पकड़ लेती है कि भाई यहाँ पे एयरक्राफ्ट कोई जा रहा है, एयरप्लेन जा रहा है, तो वो उसकी एग्जैक्ट लोकेशन, शेप, साइज सब कुछ बता देता है और किस टाइम उसकी स्पीड कितनी है सब कुछ बता देता है। तो ये कैसे पॉसिबल हो पाता है? ये पॉसिबल हो पाता है रडार के कारण, ठीक है। तो रडार होती है और दूसरी चीज़ होती है हमारी सोनार, ठीक है। तो रडार और सोनार के बारे में जानकारी यहाँ पे लेंगे। तो रडार होती क्या है, तो इसकी फुल फॉर्म जो होती है वो होती है रडार का रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग, ठीक है। क्या होती है? रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग, ठीक है। तो देखिए रडार क्या होती है, बेसिकली रडार जो होती है ये रेडिएशन जनरेट करती है, एक प्रकार के रेडिएशन जनरेट करती है। रेडिएशन आप जानते हैं, तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन यानी वेव्स जनरेट करती है। वो कैसी होती है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, ठीक है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स ये जनरेट करती हैं, ठीक है। तो रडार की फंक्शनिंग क्या होती है, ठीक है। तो बेसिकली इसमें पार्ट जो होते हैं, एक होता है आपका मैग्नेट्रॉन, ठीक है, एक होता है आपका मैग्नेट्रॉन, ठीक है। दूसरा पार्ट होता है आपका एंटीना, ठीक है, दूसरा पार्ट क्या होता है? एंटीना होता है। और थर्ड क्या होता है आपका ऑब्जेक्ट, थर्ड होता है आपका ऑब्जेक्ट, और फोर्थ वन होता है आपका रिसीवर। तो ये चार पार्ट इसमें होते हैं। इनकी फंक्शनिंग क्या होती है वो भी जानेंगे बेसिकली। और ये जो होता है आपका रडार जो होता है, इसकी फ्रिक्वेंसी क्या होती है। कोई भी रडार है, कोई भी ऑब्जेक्ट उड़ रहा है, ठीक है, तो जब हम कम्युनिकेट करते हैं तो हर रडार की अपनी अपनी फ्रीक्वेंसी होती है कि वो किस फ्रीक्वेंसी पे ऑपरेट कर रहा है, ठीक है। तो देखिए क्या होता है, बेसिकली जो फ्रीक्वेंसी होती है इसकी रडार की वो होती है थ्री थर्टी हर्ट्ज, ठीक है, थर्टी हर्ट्ज से लेकर थ्री हंड्रेड गीगा हर्ट्ज, ठीक है। तो थर्टी हर्ट्ज, ठीक है, <clears throat> थर्टी हर्ट्ज से लेकर थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड और गीगा का मतलब होता है टेन टू की पावर नाइन हर्ट्ज, यानी 30 हर्ट्ज से लेकर 300 इंटू टेन टू की पावर नाइन, आप समझ सकते हैं कितनी ब्रॉड रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसी होती है। तो इतनी इसकी फ्रीक्वेंसी होती है, ठीक है। इस फ्रीक्वेंसी के अकॉर्डिंग, ठीक है, जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगी वेव लेंथ उतनी ही कम होगी, ठीक है। तो देखिए इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है, सॉरी वेव लेंथ होती है, और वेव लेंथ कितनी होती है इसकी, वेव लेंथ जो होती है वो होती है मिनिमम आप मान लीजिए वन एम एम, ठीक है, वन एम एम से लेकर ये होती है one zero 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 kilometre, इतनी रेंज वेव लेंथ की कितनी रेंज होती है, वन एम एम से लेकर और क्या कहते हैं दस हज़ार किलोमीटर तक, इतनी इसकी क्या होती है, ब्रॉड रेंज होती है, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी बेसिकली क्या होती है, देखिए फ्रीक्वेंसी का भी ये मैं आपको डाटा बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसका फिजिकल मीनिंग क्या है यार, हमारा क्या लेना देना है इस चीज़ से, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी को आप ऐसे समझ लीजिए, <clears throat> ठीक है, जैसे क्या हुआ भाई, आपके पिताजी आपको डेली एक रुपया देते हैं, ठीक है, कि जाओ बेटा आइसक्रीम खा लेना, जब कॉलेज से छूटो तो आइसक्रीम खा लेना। तो आज आपको एक रुपया मिला, फिर कल एक रुपया मिला, तो यानी आपकी फ्रीक्वेंसी क्या है, ट्वेंटी फोर आवर, हर ट्वेंटी फोर आवर के बाद आपको एक रुपया मिलता है, ठीक। ऐसे ही मैं कहूँ अगर एक दूसरा स्टूडेंट है, उसको एक शाम को मिलता है एक रुपया, उसको एक शाम सुबह को मिलता है, एक शाम को मिलता है, ठीक है। तो उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, उसकी फ्रिक्वेंसी आपसे डबल है, यानी वो सेम टाइम में दो बार एक एक रुपए ऑब्जर्व करता है या उसको मिलता है, ठीक है। तो उसकी फ्रिक्वेंसी क्या आपसे डबल, तो मोर फ्रिक्वेंसी मतलब जो रेडिएशन आ रहे हैं वो वेव्स जो आ रही हैं वो मोर क्लोजली यानी मोर कॉम्पैक्ट हैं, ठीक है। यानी एक वेव आई फिर दूसरा रेडिएशन आया, तीसरा रेडिएशन आया, ठीक है। तो उनके बीच में जो गैप होता है, ठीक है, वो कहलाता है आपका, सॉरी वो तो आपका वेवलेंथ कहलाता है। लेकिन इसमें क्या होता है कि जितनी ज़्यादा क्लोज आ रहे हैं, पहला आया दूसरा आया तीसरा आया, मतलब आते जा रहे हैं, ठीक है, फ्रिक्वेंसी ज़्यादा, और एक आया फिर दूसरा आ रहा है तो फ्रिक्वेंसी क्या हो गई उसकी, कम हो गई, ठीक है। तो इस तरह से यानी कि आप समझ सकते हैं, जैसे कि आप डेली नहाते हैं, अगर गर्मियों की बात करें तो डेली नहाते हैं तो पर डे आप नहा रहे हैं तो आपकी फ्रिक्वेंसी क्या, ए डे 24 आवर्स, ठीक है। और सर्दियों के दिनों में आप नहीं नहा रहे, एक हफ्ते में नहीं नहा रहे, तो आपकी फ्रिक्वेंसी क्या है, 24, सॉरी आपकी फ्रिक्वेंसी क्या हो जाएगी, 1 वीक, ठीक है। तो बहुत ही कम फ्रिक्वेंसी अगर आपकी है तो इसका मतलब रेडिएशन बहुत ज़्यादा क्लोजली नहीं आ रहे हैं, ठीक। आगे चलते हैं, फ्रिक्वेंसी आपने जान ली इसकी एग्जैक्टली होती कितनी है और वेवलेंथ जानी है आपने। अब देखिए ये फंक्शन कैसे करता है, वर्क कैसे करता है, ठीक है। और हाँ, इसकी स्पीड जो होती है, इसकी स्पीड के बारे में जान लीजिए, लगभग होती है two nine nine, sorry, two nine nine seven nine two kilometre per second, इतनी स्पीड लगभग इसकी होती है, ठीक है। Two nine nine seven nine two kilometre per second, इतनी स्पीड लगभग इसकी होती है, ठीक है। तो स्पीड भी अच्छी खासी है, ठीक है। अब देखिए <clears throat> आगे चलते हैं कि भाई ये फंक्शन कैसे करता है, रडार कैसे कैच आउट कर लेता है हर चीज़ को, ठीक है। तो देखिए भाई इसमें क्या होता है, सबसे पहला पार्ट है मैग्नेट्रॉन, ठीक है। तो ये आपका हो गया मैग्नेट्रॉन। इसका काम क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जनरेट करता है। ये क्या करता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, ठीक है, ये क्या करता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, ठीक है, इसको क्या करता है, ये जनरेट करता है। ये क्या है, एक तरह से जनरेटर है, ठीक है, इसको जनरेट करता है, ठीक है। तो ये क्या एक तरह से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, उसको क्या करता है, जनरेट करता है, पैदा करता है, उत्पन्न करता है, ठीक। उसके बाद क्या होता है भाई, यहाँ पे लगा होता है एक एंटीना, ऐसे एंटीना लगा हुआ है एक, ठीक है, कोई भी एंटीना आप मान लीजिए। तो ये जो आपका एंटीना लगा है, ठीक है, अब ये इसने जनरेट कर दी बेचारे ने, इसका काम था जनरेट करना, ठीक है। अब इसको स्प्रेड कौन करेगा, ठीक है, तो ऐसे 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 ये वेव्स आगे ट्रेवल करेंगी। तो इसको स्प्रेड कराने का काम कौन करता है, वो करता है एंटीना, ठीक है। किस डायरेक्शन में, तो ये एंटीना की खासियत क्या होती है, 360 डिग्री में आपको स्प्रेड करा सकती है, ठीक है। वो डिपेंड करता है एंटीना की शेप पे, साइज पे, ठीक है, और कहाँ वो लोकेटेड है, ठीक है, पॉइंट ध्यान रखना कहाँ पे वो लोकेटेड है। तो ये एंटीना जो होता है वो उसको स्प्रेड करता है, फैलाता है, सेंड करता है, ठीक है, एक तरह से सेंडर होता है, तो इसको सेंड करता है, रडार की जो रेडियो मैग्नेटिक रेडिएशन होते हैं इनको सेंड करता है, ठीक। अब इसने सेंड कर दिया, <clears throat> ठीक है, तो ये देखो भाई इसने सेंड कर दिया। अब क्या होता है, जैसे रास्ते में क्या हुआ, एक ऑब्जेक्ट आ गया, ठीक है, तो एरोप्लेन बना लो भाई, ठीक ठाक सा बनेगा नहीं मुझसे, ठीक है, तो आप मैनेज कर लीजिएगा। तो यहाँ पे क्या है, कोई ऑब्जेक्ट आ गया है। अब जब ये ऑब्जेक्ट आया है तो ये वेव्स जो होंगी, रेडियो जो वेव्स हैं, रेडियो वेव्स हैं, ठीक है, वो क्या होंगी, ऑब्जेक्ट से जाके टकराएंगी, जो भी वहाँ पे ट्रैवल कर रहा है, फ्लाइंग कर रहा है, ठीक है, फ्लाई कर रहा है वहाँ पे, तो ये क्या होगा, वहाँ से जाके टकराएंगी। अब उससे टकराएंगी तो यहाँ पे एक लगा होगा रिसीवर, <clears throat> यहाँ पे क्या लगा हुआ है, एक रिसीवर, ठीक है। वो क्या करेगा, जो इससे टकरा के वापस आएंगी, बाउंस बैक होंगी, टकराएंगी, वापस आएंगी, तो ये क्या करेगा, उसको रिसीव करेगा, ठीक है, कि हाँ भाई रास्ते में कोई ऑब्जेक्ट था, उस चीज़ से ये मैग्नेटिक रेडिएशन जो होते हैं, ये वेव्स जो थी जो टकराई, उसके बाद वापस आई, ठीक है। अब देखो जो इससे नहीं टकराएंगे वो क्या होंगी, इधर उधर अगल बगल से गुजर जाएंगी, वो तो चली गई, ठीक है। लेकिन जो टकरा के वापस आई, रिफ्लेक्ट होके वापस आ रही है, वो रिसीवर ऑब्जर्व करेगा कि भाई इतनी डिस्टेंस पे इतना बड़ा, यानी यहाँ से भी आएंगी, यहाँ से भी आएंगी, यहाँ से भी आएंगी, यहाँ से भी आएंगी, ठीक है। तो यानी कि लगभग इतने किलोमीटर की दूरी पर इतना बड़ा ऑब्जेक्ट, यानी यहाँ से भी आ रहे हैं, यहाँ नहीं, तो उससे हम उसके शेप एंड साइज का पता लगा पाते हैं, ठीक है, कि भाई इतनी दूरी पर कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है। अभी यहाँ था, थोड़ी देर बाद यहाँ से रेडिएशन, यहाँ से आपका रिसीवर पे रिएक्शन आ रही है, वेव्स आ रही हैं, ठीक है। तो पता लग जाता है कि भाई लगभग इतनी स्पीड से ये जो है रेडिएशन हमारे पास रिसीव हो रहे हैं, तो यहाँ पे कोई अनआइडेंटिफाइड या जो भी है हमारा एक क्या हुआ है, ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ है, हमको दिख रहा है कि अभी अभी कोई हमारे फील्ड में एंटर किया है, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट जो है ये इस्तेमाल होता है रडार ये फाइंड आउट करने के लिए कि भाई कौन ऑब्जेक्ट है, कितना बड़ा है, किस साइज का है, किस शेप का, किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है। तो ये सब हमको कैसे पता चलता है, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, रेडिएशन जनरेटर था वो इसको क्या कहते थे, हम मैग्नेट्रॉन कहते थे। उसके बाद एंटीना हुआ करता था, एंटीना के बाद हमारा ऑब्जेक्ट हुआ करता था, ऑब्जेक्ट के बाद क्या हुआ था, रिसीवर। तो इन सबसे मिलकर बनता है ये रडार सिस्टम, ठीक है। तो रडार क्या है, एक कॉन्सेप्ट है, एक बड़ा फिनोमिना है कि भाई सारी चीजों को मिलकर रडार काम ऐसे करता है, ठीक है। तो बेसिकली रडार किसको माना जाता है, तो भाई ये मैग्नेट्रॉन जो जनरेट करता है, एंटीना स्प्रेड आउट कर दिया और रिसीवर, तो तीन को भी आप रडार कह सकते हैं, ठीक है, या केवल कभी-कभी इसको भी आप रडार कह देते हैं, ठीक है, जो जनरेट करता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं, तो फुल वर्किंग के लिए चारों चीजों का होना जरूरी है, ठीक। <clears throat> अब देखिए ये तो हमको पता चल गया कि भाई रडार ऐसे ऐसे काम करता है, ठीक है। अब क्या होगा, ये ऐसे काम करने लगा। उसके बाद देखिए अब इसने अपना काम कर दिया है, अब हम ये देखते हैं कि भाई इस रडार से बचा कैसे जाए, ठीक है। भाई रडार है, आप किसी के फील्ड में घुसोगे तो आपको पता चल जाएगा कि भाई यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट आया तो, तो दुश्मन को पता चल जाएगा, आप बचोगे कैसे, ठीक है। तो आप बचोगे कैसे, तो उसके लिए ये जान लीजिए इसके दो कॉन्सेप्ट हैं कि इससे रडार के एरिया से, इसके रेडिएशन से बचा कैसे जाए, ठीक है। तो देखिए दो कॉन्सेप्ट होते हैं, <clears throat> दोनों मैं डिस्कस करने वाला हूं यहाँ पे। तो देखिए इसको बचा कैसे जा सकता है, देखिए हमको पता कैसे चलता है, रडार को पता कैसे चलता है कि भाई कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो रडार को पता ऐसे चलता है कि कोई रेडिएशन जाएगा, इससे टकराएगा, उसके बाद जब एंटीना पे रिसीव होगा तब हमको सिग्नल मिलने शुरू होते हैं कि हाँ भाई यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है। अगर ये सिग्नल इस एंटीना को मिले ही ना, ठीक है, हम क्या कह रहे हैं, अगर ये सिग्नल जो थे इसको मिले ही ना, मतलब ऑब्जेक्ट पे जाएं लेकिन रिसीवर के पास यहाँ पे वापस ना आ पाए, इस रिसीवर के पास अगर सिग्नल ना आ पाए तो आपको पता ही नहीं चलेगा कभी भी कि यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट था ही ना, था कि नहीं था। तो इससे बचा कैसे जाए, तो एक ही काम है, इस एंटीना पे ये रिसीवर है जो हमारा, जो रिसीवर है इस पे सिग्नल्स को ब्लॉक कर दिया जाए, यानी इससे टकराने के बाद सिग्नल यहाँ ना जाए। ठीक है, तो देखिए उसके क्या है, दो कॉन्सेप्ट हैं उसके भी। दो कॉन्सेप्ट कैसे हैं, एक, जब सिग्नल टकरा के इससे वापस आने की कोशिश करें तो आप उसको डिफ्लेक्ट कर दें। ठीक है, तो जो सिग्नल इस एंड रिसीवर पर रिसीव होने वाले हैं, ऑब्जेक्ट से टकराने के बाद वो क्या हो जाए, डिफ्लेक्ट हो जाए, अपने पाथ से मुड़ जाएं, किसी और दिशा में चले जाएं। ठीक है, उस डायरेक्शन में ना जाने पाए जहां पे रिसीवर है, तो रिसीवर को पता ही नहीं चलेगा, तो रडार सिस्टम फेल हो गया, उसको पता ही नहीं चलेगा। ठीक, एक कॉन्सेप्ट तो ये है। दूसरा, दूसरा कॉन्सेप्ट क्या है भाई, दूसरा कॉन्सेप्ट ये है, जो रेडिएशन इससे जाके टकरा रहे हैं, यहाँ पे रेडिएशन क्रिएट हो रहे हैं और ऑब्जेक्ट से जाके टकरा रहे हैं, तो ये ऑब्जेक्ट सारे रेडिएशन को, रेडियो वेव्स जो हैं उनको क्या कर ले, एब्जॉर्ब। ठीक है, वो क्या कर ले, उसको एब्जॉर्ब कर ले। ठीक है, यानी रेडिएशन जो जाके टकराए, जो वेव इससे जाके टकराई है, वो क्या कर ले, ऑब्जेक्ट इसको एब्जॉर्ब कर ले, सोख ले। ठीक है, अपने अंदर ही एब्जॉर्ब कर ले, सोख ले, बाहर ही ना जाने दे। तो इस दो तरह से हम रिसीवर पे सिग्नल जाने से रोक सकते हैं। ठीक, अब सिग्नल दो तरीके से रोके जा सकते हैं, लेकिन आजकल जो कॉन्सेप्ट यूज हो रहा है वो ये कॉम्बो पैक। ठीक है, इसका क्या हो रहा है, कॉम्बो। ठीक है, यानी दोनों को मिलाकर, दोनों को मिलाकर मतलब, ठीक है, तो जो रेडिएशन यहाँ पे जाएंगे ऑब्जेक्ट उसको एब्जॉर्ब कर लेगा। ठीक है, अगर फिर भी कुछ बच गया, एक दो परसेंट कुछ बच भी गया है, तो उसको हम क्या कर देंगे, डिफ्लेक्ट कर देंगे। यानी कि हम हंड्रेड परसेंट श्योरिटी चाहते हैं कि भाई किसी भी तरह से दुश्मन को पता, दुश्मन को पता ना चले कि हमारा एयरक्राफ्ट यहाँ पे उड़ रहा है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे उसमें, पहला कॉन्सेप्ट कि अब्जॉर्ब कर ली जाए। ठीक है, सारे रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेंगे, बहुत अच्छी बात है। अगर कुछ गलती से बच भी गया, बाय मिस्टेक बच भी गया, तो क्या करेंगे, उसको डिफ्लेक्ट कर देंगे, अपने रास्ते से डिफ्लेक्ट हो जाए। इस तरह से भी हम उसको कर सकते हैं। ठीक, तो देखिए ये जो रडार है इसको हम क्या करेंगे, एब्जॉर्ब कर लेंगे, डिफ्लेक्ट कर देंगे। अब देखिए तो ऐसे बहुत सारे हैं भाई, किस किस ने टेक्नोलॉजी का यूज किया, तो ये है आपका एफ ट्वेंटी टू। ठीक है, एफ ट्वेंटी टू होता है, एफ थर्टी फाइव होता है, U S B two bomber. ठीक है, ऐसी कुछ चीज़ें हैं, ऐसी डिवाइस हैं, ये एयरक्राफ्ट हैं। ठीक है, ये क्या करते हैं, अटैक करने के लिए, यानी कि जब भी वारफेयर की कंडीशन आती है, वार होता है, तो उस कंडीशन में F twenty two, F thirty five ये विमान के नाम हैं जो कि क्या करते हैं, अटैक करते हैं बॉम्ब से। तो ये क्या करते हैं कि भाई रडार की, कहते हैं ना कि आपने सुना होगा कि रडार की पकड़ से बच जाते हैं। ठीक है, तो ये ऐसी चीज़ें हैं जो रडार की पकड़ से बच जाती हैं, इनके एग्जाम्पल हैं। या यू एस, आप ये से भी कह सकते हैं, यू एस वन वन सेवन, ये एक एयरक्राफ्ट है। ठीक है, ये क्या है, एयरक्राफ्ट है यू एस वन वन सेवन। ये सब चीज़ें क्या हैं, ये ऐसे एयरक्राफ्ट हैं, ऐसी टेक्नोलॉजी इसमें यूज़ की गई है, यही वाली टेक्नोलॉजी इसमें यूज़ की गई है कि भाई इसको हम राडार से कैसे बचा पाएँ कि दुश्मन को हमारी भनक ना लगे और हम सारा काम तमाम करके चले आएँ, ठीक है। तो ऐसा कैसे हो सकता है, तो ये, ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे अप्लाई किया जाता है, एब्जॉर्ब कर लो या उसको क्या कर दो, डिफ्लेक्ट कर दो, ठीक है। तो ये कंडीशन होती है यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरह से हम बच सकते हैं। दूसरी चीज़, जब हमने अक्सर देखा कि प्लेन हमारे टेक ऑफ करते हैं, लैंड करते हैं, उस कंडीशन में क्या होता है, जैसे प्लेन को लैंड कराना होता है, भाई प्लेन यहाँ से आ रहा है, ये प्लेन आ रहा है और इसको यहाँ पर लैंड कराना है, ठीक है। तो क्या होता है, पहले दो टाइप की आपकी रडार यूज़ की जाती थी, एक होती थी प्राइमरी रडार, ठीक है, एक होती थी प्राइमरी रडार, ठीक है, और दूसरी होती थी सेकेंडरी रडार, ठीक है, सेकेंडरी रडार। तो प्राइमरी और सेकेंडरी रडार का क्या कॉन्सेप्ट है, तो प्राइमरी रडार जो होती है पहले लगी होती है, उसके ऊपर लगी होती है सेकेंडरी रडार। तो देखिए प्राइमरी रडार का कॉन्सेप्ट क्या है, प्राइमरी रडार केवल आपको ये बताती है कि भाई यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है। प्राइमरी रडार केवल इतनी जानकारी देती है कि भाई यहाँ पे इस जगह पे कोई और हमने ऑब्जेक्ट ऑब्जर्व किया, यहाँ पे कोई चीज़ है, वो आपको ये नहीं बताती थी कितना शेप है, कितना साइज है, ठीक है, किस स्पीड से आ रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें वो नहीं बता, और किस डायरेक्शन में एग्जैक्टली मूव करा, बस ये बताता है कि है कुछ, ठीक है। तो ये नहीं बता पाता था कि भाई ऐसा कैसे है, जीपीएस लोकेशन क्या है उसकी एग्जैक्टली, ठीक है। तो सेकेंडरी रडार जो होती है ये काम करती है कि शेप भी बताती है, साइज भी बताती है, स्पीड भी बताती है, लोकेशन वगैरह सब कुछ बताती है, ठीक है। तो प्राइमरी और सेकेंडरी रडार का ये कॉन्सेप्ट है, बस इससे ज़्यादा जानने की आपको जरूरत नहीं है। उसके आगे देखिए अब क्या होता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा रडार का कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये रडार का कॉन्सेप्ट जो है, एक चीज़ और ली है भाई, रडार जब 360 डायरेक्शन में, ये क्वेश्चन आपके दिमाग में आना चाहिए कि रडार जब 360 डायरेक्शन में हर एक एंगल पे अपने सिग्नल भेजती है, ठीक है, तो भाई जो डिफ्लेक्ट होके जाएगा वो कैसे रिसीवर तक नहीं पहुंचेगा, ठीक है। देखिए क्या है, अब इसमें क्या कॉन्सेप्ट है कि भाई देखो ये है हमारी अर्थ, ठीक है, तो हम जानते हैं अर्थ कैसी होती है हमारी, इलिप्टिकल, ठीक है, अर्थ थोड़ी ज़्यादा ही अर्थ हो गई है, ठीक है, इलिप्टिकल शेप की होती है, ठीक है। हमारी अर्थ का जो शेप है वो एग्जैक्टली क्या है, गोल नहीं है, ऑब्लिक है। तो ये क्या है, इस टाइप की शेप है। अब यहाँ पे कोई भी आप एंटीना लगाओगे तो उसकी लिमिटेशंस हैं, ठीक है। क्या है देखो, इधर सिग्नल भेज देगा, इधर सिग्नल भेज देगा, इधर भेज देगा, इधर भेज देगा, इधर नहीं भेज पाएगा, यानी कि अर्थ की रेडियस, ठीक है, यानी अर्थ की जो कर्वेचर है, जो कर्व है, उसका जो शेप है, उसके कारण, ठीक है, अगर धरती पे एक अर्थ आपकी क्या कहते हैं रडार लगाई जाती है, अगर अर्थ ग्राउंड बेस्ड, इसको क्या बोला जाता है, ग्राउंड बेस्ड, ठीक है, इसको क्या बोला जाता है, ग्राउंड बेस्ड रडार, ठीक है। यानी अगर ग्राउंड पे, अर्थ पे आप कोई रडार सिस्टम लगा रहे हैं तो उसकी लिमिटेशंस हो जाती हैं कुछ, ठीक है, बंद जाती है कि भाई 360 डायरेक्शन में चाहकर भी नहीं भेज पाती सिग्नल, ठीक है, क्यों कि भाई अर्थ की शेप ही ऐसी है, ठीक है। अब हम क्या करें भाई, ये 360 डिग्री में नहीं भेज पाएगी तो इसमें लूप होल्स रह जाएंगे, कुछ कमियां रह जाएंगी, यानी कि एयरक्राफ्ट बच के निकल सकते हैं ऐसे ही बिना एब्जॉर्ब किए, बिना रिफ्लेक्ट किए भी। तो उस कमी को पूरा करने के लिए क्या करते हैं, ग्राउंड बेस्ड रडार हम नहीं लगाते, हम क्या करते हैं, एरोप्लेन, ठीक है, यानी जो हवा में उड़ रहा है, ठीक है, उस पर एक एयरक्राफ्ट या एरोप्लेन जो है जो कि हवा में उड़ रहा है उस पर रडार सिस्टम लगाया जाए, ठीक है। उस पर रडार सिस्टम लगाएंगे तो क्या होगा, वो 360 डायरेक्शन, ऊपर नीचे दाएं बाएं सभी डायरेक्शन में आपके सिग्नल भेज सकता है फिर, ठीक है। तो यानी कि जो एडवांस्ड कंट्री हैं वो क्या करते हैं, नई नई टेक्नोलॉजी का यूज़ करते रहते हैं कि भाई रडार सिस्टम इस तरह से फेल हो गया, ठीक है भाई, जब अब्जॉर्ब करेगा रिफ्लेक्ट कर लेगा, ये सब सिस्टम है इतना कुछ, तो यार पहले हम ये तो श्योर करें कि कम से कम 360 डिग्री में सिग्नल जाएं, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे भाई, जो सिग्नल जा रहे थे यहाँ पे डिफ्लेक्ट होते, डिफ्लेक्ट होकर इधर जा रहे थे, ठीक है, तो ये हमारा रिसीवर था, ये रिसीवर था यहाँ पे, अगर यहाँ पे भी एक रिसीवर हुआ करता तो कितना मजा आता, जाए फिर बच के कहाँ जाएगा देखिए, ठीक है। तो यानी कि नंबर ऑफ रिसीवर्स आपको बहुत ज़्यादा बढ़ाने पड़ जाएंगे, बहुत ज़्यादा एरिया कवर करना पड़ेगा, ठीक है। तो यानी कि ग्राउंड बेस्ड रडार क्या होती है, जो जमीन पर लगाया जाता है, अर्थ पे लगाया जाता है, उसकी लिमिटेशन हो जाती है कि अर्थ की कर्वेचर के कारण, उसकी शेप के कारण 360 डिग्री में नहीं भेज पाती थी। तो हमने क्या किया, उसको टेक्नोलॉजी को इंप्रूव करने के लिए जो एयरक्राफ्ट हवा में उड़ रहा है, एरोप्लेन्स वगैरह हैं जो एयर में उड़ रहे हैं, उस पर माउंट कर दो, उस पर लगा दो आप, ठीक है, रडार। तो क्या होगा, 360 डायरेक्शन में रेडिएशन आपके वेव, रेडियो वेव जानी शुरू हो जाएंगी।